अधिरने अन्ना सहेब, अधिरने स्री वीवी रामकुरुष्णा जी चेर्मन, स्री सबोत कुमार जी, हशिश कुमार, मंच पर उपस्तित सभी अतिदिगन और उपस्तित सभी भाही और बेन। सबसे पहले मैं रामकुरुष्णा जी और उनके टीम को बहुत-बहुत धन्यवाद दूँगा कि उन्होंने भविश्य के तरफ देखते ही वे एक बहुत इंपॉर्टन सेक्टर को एक्सिलरेट करने के लिए इनिशिटिव भी लिया और सब को साथ मिलाया। मैंनेजमेंट का एक प्रिंसिपल होता है कम तुगेदर, थिंक तुगेदर और वर्क तुगेदर। प्राब्लम यह है कि कौन क्या कर रहा है एक दूसरे को पता नहीं है। तो यह जो प्लैक्फॉर्म है यह सबके अन्भो एक दूसरे को नहीं प्रेणा देगा। टेक्नलोजी की जानकरी देगा। और इसमें काम करने का कॉंफिडस बढ़ाएगा। मैं एक्सपर्ट नहीं हूँ, कंसल्टर नहीं हूँ पर मैं कुछ बाते आपके सामने रखूँगा। तो आप उचित लगे तो कंसिडर करिए। पहली बात तो यह है कि मार्केट यह किसी भी प्रोजेक्ट के सक्सेस के लिए है। सबसे पहले प्रूवन टेक्नोलोजी यह आवश्यक होती है। अगर टेक्नोलोजी प्रूवन है तो उसके लिए क्या करना। दुसरी इंपोर्टेंट चीज है अवेलेबिलिटी ओफ रौ मट्रियाल। अब इसमें यह सबसे इंपोर्टेंट है जिसकी बात अभी आशीर जी कर रहे थे हैं। कि ट्रांस्पोर्ट ऑप बायोमास या कलेक्शन ऑप और्गेनिक वेस्ट। इस दोनों चीजे बहुत इंपोर्टेंट है। तो यह एक इंपोर्टेंट फैक्टर है कि इसको कुंसी टेक्नोलोजी यूज करें। उसके कॉस्ट कम से कम कैसे हो। दो ट्राली लगाकर वो कैसे सस्ते में कॉस्ट करें। तो यह और्गेनिक वेस्ट खरीदना है तो छोटा-छोटा इवही रिक्षा को यूज करके कैसे करें। ताकि कॉस्ट कैसे कम हो। तो प्रुवन टेक्नोलोजी एविल्बिटी आफ रो मेट्रियल देन एकोनॉमिक वायबिलिटी और एकोनॉमिक वायबिलिटी यह बहुत इंपोर्ड़न्ट है। हमारा प्रेम सबसे ज़्यादा एकोनॉमिक वायबिलिटी बरहे है। कि राइस्ट्राल से क्या बनाने से फाइदा है। दुनिया भर में खुब त्यानी लोग हैं अपने को खुब बाते बताएंगे। हमें उससे कोई मतलब नहीं। हमें जिसमें ज़्यादा प्रॉफिट मिलता है वो हमको करना है। तो पहली बात कितनी टेकनॉलोजी है और कितना ओप्शन्स है उसमें एकोनॉमिक वायबिलिटी कैसी है यह पहले देखना चाहिए। और चौती बात है तो मुझे लगता है कि मैं इसमें थोड़ा सा मैंने इनिशिटीव लिया था। यह गर्वर्मेंट के लिए अल्रेडी बहुत अच्छा काम अगरवाल जी और इन्होंने बता है कि वो आपको सपोर्ट करने के लिए उनने अच्छे-च्छी योजना बनाई है। मैंने एक प कि फिर मारोती की एजनसी में चुजू कि कि वो सी एंजी गाडियाल आने लगी और धीरे-धीरे ट्रक कुछ छोटे वहिकल सी एंजी में करवर्ट किया है। मैंने अपना खुद का ट्रेक्टर सी एंजी पर करवर्ट किया। प्राब्लेम आया कि युक्रेन वार शुरू हो करो तो और मैंने लोगों को का अपने गाडियों को करो तो गैस स्टेशन पर गैसी नहीं है। तो वह विचारे क्या करें है। तो यह एक प्राब्लेम आया। मैरा पहला सुझा वैसा है कि आप लोग यह इंटीग्रेटेड अप्रोच में जाईए। गैस भेचने के लफड तो पहली बात तो ऐसा है कि आप गैस स्टेशन भी आपका बनाई है। और दूसरा ठर्ट, बसेस, कार, ट्रैक्टर, कनुवर्ट करने की किट्स अविलेबल है। और मैंने प्रयोक किया नाकपुर में, मैंने जिसको यह सब शिखाया, उसके पास सब आया, अब उसने अपन नहीं आता युक्रेन वार, तो वो इतना फास्ट हो रहा था, कि कोई प्राब्लम ने। तो पहले बात आप मत करिए, पर आपके ग्रूप में, कन्वर्शन काम करने वाली एक टीम चाहिए, अगर पंजाब में आप जैसे जहां से बायोमास ले रहे हैं, उसी जिले के ट्रै हमारा सेल है, अब तीस टन कोई राइस ट्राव से बना के देगा, तो कोई प्राब्लम नहीं है, अब प्राब्लम है, C&G के ट्रांस्पोर्टेशन का, तो आप साबो ही कुरूप से हमें ही कनवर्शन करने का भी काम, अलग-लग लोगों कर एक ग्रूप त्यार करें कि, कनवर्शन का काम एक कंपणी करेगी, गैस स्टेशन का काम दो-तिन हम शुरू करेंगे, और हमारा गैस उनको देते जाएंगे, तो इंटिग्रेटेड इसमें जब डिपेंडेंस हता है, तो प्राब्लम होता है, और इसमें मुझे लगता कोई अर्चन है, भी मैंने LNG का एक स्टेशन शुरू किया, तो बिच में मैं पूना में, ब्लिव एनर्जी के LNG ट्रक को मैंने लॉंच किया, अब जो LNG ट्रक है, वो एक समय चौदा सो किलो मिटर एक बार गैस भरने के बाद चल सकता है, ट्रक बहुत सुन्दर है, और उसका जो इंजीने वो फियाट का है, इटाली से लाया हुआ है, अगर समझो जैसे ये आशिजी है, इन्हों ने अपने आहां ये गैस को LNG में कनवर्ट किया, और ब्लिव एनर्जी के एजेंसी लिए और वहां चार, मैं अभी कोल के लिए, मैंने लोगों को तयार किया कि ये ये ट्रक, LNG के ट्रक आप खरीद लो, और अगर सव देर सो ट्रक आएंग ट्रक का काम है, मैंने उसको कनवर्ट करें तो मेरा गैस मैं यूज करूंगा, तो मुझे किसी के बाद जाने के जुरूत नहीं है, तो ये मॉडल जो है, ये ज्यादा ठीक हो सकता है, सम मुझे लगता है, दूसरी बात, इसमें पावर में जाने का आप पभी शब्द बद ये पावर वाली बात हिंदुस्तान के लिए भूल जाओ देगी, क्योंकि मैं चार पावर प्रोजेक्ट चलता हूं, ये जे डिसकाम वगर ये बहुत बड़ी कहानी है, और रेट कम कर देते हैं, फिर पैसे नहीं मिलते हैं, और उनकी भी पॉलिसी अलग है, उनकी पॉलिस ये मोर जनरेमिरिशन चलता गया जोलन अलभी कर देख बाता है, वे सब सकति बॉल ये पशल खर ये मिल डिकंदरेगन कहानी है, फिर दिसी अगरी कोई लिए ना देना नहीं है, उनको को जले लेना देना नहीं है। बलते दो रूपए साट पैसे अभी सोलर मिल रही तो इ तुम्हारी दस जनरेशन भी काम में लगेगी तुम्हारे जितना दवर उतना दमालो तभी इसमें मार्केट का कोई प्राब्लेम में अभी अभी इतनोल में अब जब पेट्रोल के जगह पर इथेनॉल अगर 100 परसेंट होगा और उसमें 40 परसेंट अगर इलेक्रिसिटी तैयार होगी और वह 25 रुपे लीटर पेट्रोल का भाव आएगा तो मार्केट करने के अवशक्त ही नहीं है कि अभी हैड्रोजन की कीमत कल मैं कोशिश करा था मेरे में कोशिश करूंगी स्वेज वाटर और सॉलिड वेस्ट को सैग्रिगेट करने के लिए रूप टॉप सोलर पानी फुकट में और उपर में रूप टॉप में सोलर दो रूपया चालिस पैसा यूनित और जनरेटर से अभी क्रिलोज करने मुझे दिया है पूरा हंडर परसें इथेनॉल और इथेनॉल का अभी एक हुआ है दो चीजें आपको मैं पताना चाता हूं और जो रामकुषन जी कॉडिनेट करी है कि इथेनॉल की जो एवरेज है इन्हें वल लिटर पेट्रोल इकोल टुट वन लि मेरे घर पर पेट्रोलियम सेकेटरी मंग मिनिस्टर विद्य साब और राम कुमार जीन को दिया तो मुझे उन्हें ने यह कहा कि सर इस वरे फेंटास्टिक आइडिया पर यह स्वब रही है तो मैंने हिंदी में उनको काया गाजर की पुंगी है देखो चाय पिलाओ इनको देखो टेस्टिंग करो होगा तो ठीक है ने तो खालो छोड़ दो विशेग